दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं Ayushman Card के लिए कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, किस प्रकार से आपका Ayushman Card बनेगा जिसमें आपको पांच लाख तक का जो है मुफ्त इलाज आपको मिलेगा। अब देखिए, इसके लिए ना आपका लिस्ट में नाम होना जरूरी है। अगर आप बेनिफिशियरी हैं, Ayushman Card लिस्ट में आपका नाम है तभी आपका बन पाएगा। अगर आप नए कैंडिडेट से आपका लिस्ट में नाम नहीं है तो फिर आपका नहीं बन पाएगा। तो हम आपको ना बताएंगे कि लिस्ट में भी नाम को कैसे चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ हम लिस्ट में निकालने के बाद से उसका जो है तुरंत केवाईसी करेंगे और तुरंत जो है Ayushman Card बना के भी हम आपको दिखाएंगे। देखिए, इसके लिए ना आप बेनिफिशियरी के थ्रू यहाँ पे लॉगिन करके ना सिर्फ और सिर्फ जानकारी को देख सकते हैं। हालांकि यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप जो है आधार लिंक कर सकते हैं, ऑपरेटर या बेनिफिशियरी किसी माध्यम से केवाईसी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा रिजेक्ट होने का ज्यादा चांस रहता है। अगर आपके पास ऑपरेटर आईडी है तो ऑपरेटर आईडी के थ्रू अगर आप केवाईसी करते हैं और जो भी करना होता है करते हैं तो उसमें ज्यादा चांस रहता है कि आपका जो है यहाँ पे Ayushman Card हंड्रेड परसेंट बन जाएगा, रिजेक्ट नहीं होता है। लिस्ट में नाम होते हुए भी आप जब केवाईसी नहीं करेंगे ना तब तक आपका जो है यहाँ पे Ayushman Card नहीं बनेगा। तो आप बेनिफिशियरी आईडी के थ्रू आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे जो है ना एक ऑपरेटर आईडी के थ्रू जो है केवाईसी करके आपको बताने वाले हैं। और ऑपरेटर आईडी जो है ऑलरेडी पहले से इस कैंडिडेट्स का बना हुआ है। ऑपरेटर आईडी कौन चलाता है? जो सीएससी वीएलई है वो, या सेल्फ हेल्प अलाउंस से जुड़े हुए हैं, या कोई भी आ, मेडिकल डिपार्टमेंट का बंदा है, उनको ऑपरेटर आईडी सरकार यहाँ पे प्रोवाइड किया हुआ है। ऑपरेटर आईडी के लिए यहाँ से अप्लाई करना पड़ता है। अगर आप एक सीएससी वीएलई हैं या साइबर कैफे चलाते हैं तो आप ऑपरेटर आईडी के लिए अप्लाई करेंगे तब जाके आपको मिलेगा। अगर आपके पास यूटीआई का एजेंसी है या अलंकित का एजेंसी है या Banking सेक्टर से जुड़े हुए हैं, किसी न किसी एजेंसी के थ्रू आप जुड़े हैं तो ही जो है आप यहाँ पे ऑपरेटर आईडी को बना सकते हैं। और उसके बाद से ऑपरेटर आईडी एक बार बन जाएगा ना तो आप जितना चाहे उतना जो है Ayushman Card जनरेट कर सकते हैं, केवाईसी कर सकते हैं, जितने भी पब्लिक का आप जो है Ayushman Card बनाना चाहते हैं बना के पैसा कमा सकते हैं। तो ये भी यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है। तो चलिए हम यहाँ पे जो है ना एक ऑपरेटर आईडी के थ्रू क्या करते हैं, यहाँ पे लॉग इन करते हैं। तो हम ऑपरेटर आईडी का यहाँ पे जो है मोबाइल नंबर लिखेंगे या यूजर आईडी, और यहाँ पे जो है ऑथेंटिकेशन यहाँ पे करेंगे थ्रू आधार ओटीपी या और भी बहुत सारा ऑप्शन आएगा, उसके बाद यहाँ पे लॉग इन करेंगे। लॉग इन करते ही फ्रेंड्स उस पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी को वेरीफाई करेंगे, या सीएससी लॉगिन के थ्रू भी आप यहाँ पे लॉगिन को कर सकते हैं। अगर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे तो हम बेनिफिशियरी लॉगिन के थ्रू भी एक अलग से सेपरेट वीडियो लेके आएंगे कि बेनिफिशियरी के थ्रू कैसे लॉगिन करके केवाईसी करते हैं या और जो भी प्रोसेस होता है वो करते हैं, और कैसे जो है Ayushman Card डाउनलोड करते हैं या जो भी प्रोसेस होता है। तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम अलग से सेपरेट वीडियो लेकर आएंगे। और बारी बारी से सेपरेट वीडियो जो है Ayushman Card के ऊपर इस यहाँ पे आने वाला है, तो उसका हम प्लेलिस्ट एक अलग से तैयार करेंगे इस चैनल पे। और इसके अलावा यहाँ पे जो है ना अगर आप बोलिएगा तो ऑपरेटर आईडी के लिए कैसे अप्लाई करते हैं, अगर आप एक सीएससी बीएलई हैं या साइबर कैफे वाले हैं तो हम अलग से वीडियो लेके आएंगे कि ऑपरेटर आईडी के लिए कैसे आपको जो है अप्रूवल मिलेगा और कैसे जो ऑपरेटर आईडी के लिए आप जो है अप्लाई करके ले सकते हैं ऑपरेटर आईडी को। तो चलिए हम यहाँ पे लॉग इन करते हैं। तो हमने फ्रेंड्स यहाँ पे ऑपरेटर आईडी जो है लॉग इन कर लिया है। यहाँ पे आप जितना भी अप्लाई करेंगे यहाँ पे आपको जो है अप्रूव्ड, पेंडिंग, रिजेक्ट, डिलीवर्ड ये सब आपका दिखाएगा कि आपने अभी तक कितना अप्लाई कर दिया, कितना पेंडिंग है, कितना लोगों का कार्ड जनरेट हो गया। यहाँ पे आपका जो है नाम वगैरह शो होता है, आप स्विच रोल कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए क्या क्या कर सकते हैं आप, जो है card delivery, download card, link Aadhaar, बहुत सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं। यहाँ मिलता है बेनिफिशियरी सर्च करने का ऑप्शन। तो यहाँ पे जिस भी राज्य से आप हैं वो राज्य आप यहाँ से चुनाव करेंगे।
यहाँ पे आपको स्कीम आता है पीएमजेएवाई या बीओसीडब्ल्यू। बीओसीडब्ल्यू क्या होता है, तो जो बिहार में लेबर कार्ड के थ्रू जिनका नाम यहाँ पे ऐड हुआ है ना, वो यहाँ पे बेनिफिशियरी चेक करेंगे। यहाँ डिस्ट्रिक्ट आएगा, डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे। सर्च बाय क्या है, फैमिली आईडी के थ्रू, आधार नंबर से, या नेम, या लोकेशन रूरल, या लोकेशन अर्बन। अगर मान लीजिए आप आधार कार्ड से सर्च कर रहे हैं, आधार कार्ड से आपका नहीं मिल पा रहा है सपोज, तो उस केस में क्या करेंगे ना, आप यहाँ पे जो है ना आधार नंबर हम लिखेंगे, सर्च करेंगे, तो यहाँ पे कभी-कभी क्या होता है ना कि लिस्ट में नाम रहते हुए भी ना नहीं शो होता है। तो आपको ना क्या करना है ना, पूरे गांव का या उस एरिया का पूरा आपको लिस्ट डाउनलोड कर लेना है। तो हम यहाँ पे लोकल लोकेशन रूरल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हम जो है वो गाँव का नाम चूज करेंगे और फिर यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे आएगा बहुत सारा ऑप्शन, देखिए आ रहा है ना। इसके बाद से हम यहाँ पे ये हमने शहर गांव का यहाँ चूज करना है, यहाँ पे आएगा सब डिस्ट्रिक्ट, फिर विलेज आएगा, विलेज चूज करेंगे, सर्च पे क्लिक करेंगे तो इस विलेज का ना पूरा जो है लिस्ट आ जाएगा, जितने भी लोग एलिजिबल हैं, जिनका भी लिस्ट में नाम है, वो सबका नाम यहाँ पे आ जाएगा। तो हम इस तरह से क्या करेंगे, सर्च कर लेंगे। तो आपको ज्यादा प्रेफर करना है कि आप जो है यहाँ पे लोकेशन वाइज सर्च करें। पीएमजेएवाई आईडी है तो उसके थ्रू भी कर सकते हैं, नेम के थ्रू भी कर सकते हैं, आधार नंबर के थ्रू भी कर सकते हैं, फैमिली आईडी के थ्रू भी कर सकते हैं। लेकिन ज्यादा चांस है कि आपको लोकेशन वाइज ज्यादा जल्दी Result आपको मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे ना आधार नंबर डालेंगे नहीं मिलेगा, आप एलिजिबल रहते हुए भी लगेगा कि हमारा है नहीं है लिस्ट में नाम, तो फिर कैसे नहीं। आपको लोकेशन रूरल वाइज सर्च करिए, फिर लिस्ट में नाम देखिए। तो हमने फ्रेंड्स यहाँ पे जो है ना आधार नंबर से सर्च किया, आधार नंबर से मेरा आ गया। तो मैंने आपको बताया ना कि जिस तरह से आ रहा है उस तरह से आप सर्च कर लीजिएगा, सभी ऑप्शंस को एक बार चेक करके सर्च कर लीजिएगा, जैसे भी आपको लिस्ट में नाम मिल जाए आप सर्च कर लीजिएगा। अब यहाँ देखेंगे तो यहाँ पे ना आपका एक्शन बटन है ई केवाईसी करने का, देख रहे हैं ना, यहाँ पे ई केवाईसी स्टेटस आपका जो है आइडेंटिफाइड है, आइडेंटिफाइड है मतलब क्या कि आपका जो है आधार इसमें लगा हुआ है, जुड़ा हुआ है, इसीलिए यहाँ पे आइडेंटिफाइड दिखा रहा है। बहुत सारे लोगों का यहाँ पे जो है दूसरा ऑप्शन होता है, उसका मतलब कि उसका आधार कार्ड भी लिंक नहीं है, तो यहाँ पे कार्ड भी मेरा जनरेट नहीं हुआ है, not generated दिखा रहा है। यहाँ पे जो है हम क्या करते हैं, यहाँ पे ई केवाईसी पे क्लिक करते हैं। देखिए जब हम यहाँ पे केवाईसी जब तक नहीं करेंगे ना तब तक हमारा जो है कार्ड डाउनलोड भी नहीं होगा। तो हम पहले ई केवाईसी करेंगे, फिर हम कार्ड को डाउनलोड करेंगे। तो हम यहाँ पे पहले क्या करेंगे, ई केवाईसी को कंप्लीट करेंगे, उसके बाद ही जो हम कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे। तो पहले हम क्या करते हैं, इस पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो इस प्रकार से आधार स्टेटस में आइडेंटिफाइड दिखा रहा है, मतलब आधार लिंक है मेरा। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलता है, आप किसके थ्रू केवाईसी करना चाहते हैं, आधार ओटीपी के थ्रू या फिंगरप्रिंट या इरिस स्कैन के द्वारा। तो आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है तो इसको आप चुनाव करके और ओटीपी को भेज के केवाईसी कर लेंगे। फिंगरप्रिंट, अगर आपके पास आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो फिंगरप्रिंट के थ्रू कर सकते हैं। तो आपके पास मॉर्फो या कोई भी एक फिंगर स्कैनर डिवाइस होना चाहिए। रेटिना स्कैन करके, आंख स्कैन करके भी होता है, बहुत सारे लोगों का फिंगर काम नहीं करता है तो वो इरिस स्कैन करके जो है वो करते हैं। तो हम यहाँ आधार ओटीपी का चुनाव कर लेते हैं। फिर यहाँ पे वेरीफाई करेंगे, यहाँ पे आपका डिक्लेरेशन आएगा, इसको टिक करेंगे, अलाउ कर देंगे। अलाउ करते हैं यहाँ पे इस प्रकार से देखेंगे तो बेनिफिशियरी आधार ओटीपी यानी ओटीपी चला गया है। ओटीपी को यहाँ लिखेंगे और ऑपरेटर के मोबाइल पे भी एक ओटीपी चला जाता है, उसको भी लिखेंगे और उसके बाद से आपको जो है सबमिट करना है। अब यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है फोटोग्राफ कैप्चर करने का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे जो मेरा मैचिंग स्कोर है 60% है, तो ये 80-90% तक मैचिंग होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे लाइव अलाउ करेगा कैमरा, तो हम कैमरा को यहाँ पे क्या करेंगे, अलाउ करके जो है हम फोटो को यहाँ पे खींचेंगे। तो ये हम जो है खींचेंगे। अगर आपके पास जो है अच्छा कैमरा है तो अच्छी क्वालिटी का फोटो खींचेगा तो ज्यादा चांस है कि आपका यहाँ पे केवाईसी अच्छे से होगा, फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। अब यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो है पूछ रहा है कि do you have a mobile number, आपको यस करना है, मोबाइल नंबर यहाँ लिखना है। डेट ऑफ बर्थ का यहाँ पे ईयर आपको चूज करना है, कौन से ईयर का आपका बर्थडे है। फिर यहाँ पे आपका जो है फैमिली हेड के साथ क्या रिलेशन है, आप पिता हैं या डॉटर है, मतलब यहाँ पे आपको बताना है डॉटर, फादर, हस्बैंड या मदर, जो भी है आप यहाँ बता देंगे। सेल्फ है, अगर जो हेड है फैमिली उसका सेल्फ बना रहे हैं तो सेल्फ चूज कर लीजिएगा, तो आप यहाँ चूज कर लेंगे। फिर पिन कोड लिखेंगे, एरिया का पिन कोड मांग रहा है कि आपका गांव का पिन कोड क्या है। फिर डिस्ट्रिक्ट यहाँ रहेगा, रूरल है कि अर्बन से आप आते हैं, यहाँ पे चूज करेंगे और डिस्ट्रिक्ट और विलेज चूज करना है। फिर यहाँ पे आपको सबमिट नीचे में ऑप्शन मिलेगा, क्लिक करेंगे। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, आपका केवाईसी यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है और यहाँ पे आपको जो एक रेफरेंस नंबर मिल जाता है और यहाँ बोला जाता है कि please check the status using reference number. अब आपका जो है क्या करना है, ये रेफरेंस नंबर को नोट कर लेना है और आपको जो है चेक करना है स्टेटस को। तो हम यहाँ ओके करते हैं। अब यहाँ पे देखेंगे तो मेरा केवाईसी वेरीफाइड दिखा रहा है, यहाँ पे कार्ड का स्टेटस जो है पेंडिंग दिखा रहा है। तो पांच से दस मिनट बाद जो है आप यहाँ रिफ्रेश करेंगे ना तो यहाँ पे आपका कार्ड अगर जनरेट हो जाएगा, यहाँ लिखेगा कि जनरेटेड, तो जो है आप क्या करेंगे यहाँ पे जो है अपना यहाँ पे डाउनलोड कर लेंगे कार्ड को। तो इस तरह से हम जो है क्या करेंगे, एक्शन बटन बन जाएगा डाउनलोड करने के लिए। तो पहले हम केवाईसी करते हैं, उसके बाद ही जो कार्ड यहाँ पे जनरेट होता है। तो ये पूरा प्रोसेस है। तो हम आपको अभी डाउनलोड करके दिखाते हैं, पाँच दस मिनट वेट कर लेते हैं। कभी-कभी क्या होता है फ्रेंड्स कि यहाँ पे जो है ना कार्ड जनरेट होने में ना एक हफ्ता भी लग जाता है, कभी-कभी जो है दस मिनट बीस मिनट में भी जनरेट हो जाता है। तो आप यहाँ पे देख लेंगे आपका क्या है, आप बार-बार लॉगिन करके भी चेक कर सकते हैं कि आपका कार्ड जनरेट हुआ कि नहीं है। जैसे यहाँ पे कार्ड स्टेटस में आपका जनरेट हो जाएगा, यहाँ ग्रीन हो जाएगा और लिखेगा जनरेटेड कार्ड, तो आप जो है इस कार्ड को यहाँ एक्शन बटन से डाउनलोड भी कर सकती हैं। कभी-कभी आधा घंटा भी लग सकता है, कभी-कभी पांच दिन सात दिन भी हो सकता है। और कभी-कभी क्या होता है ना कि आपका केवाईसी रिजेक्ट भी हो जाता है, तो इस चीज को भी विशेष ध्यान देना है। तो इस चीज को आपको ऐसे समझना है और इस तरह से केवाईसी करना। जब तक आप केवाईसी नहीं करेंगे तब तक आपका यहाँ पे कार्ड जो है नहीं बनेगा। तो ऐसे लाखों ऐसे लोग हैं जिनका जो है अभी तक केवाईसी हुआ ही नहीं है, उनको पता ही नहीं है कि हमारा जो है आयुष्मान भारत पोर्टल पे हमारा नाम है और हमको पांच लाख का मुफ्त इलाज मिल सकता है। तो ये सारी चीजें होती है। आप जो भी है आप लिस्ट में नाम चेक करिए एक बार और आप देखिए कि आपका इस लिस्ट में नाम है तो उसका केवाईसी करिए और कार्ड जनरेट करिए और इस बेनिफिट्स को लीजिए। आप समझते हैं कि कैसे आपको डाउनलोड करना है कार्ड बन जाने के बाद से। तो सेम उसी तरह से क्या करेंगे, आप यहाँ पे जानकारी को लिख के सर्च करेंगे। सर्च करते ही यहाँ पे देखेंगे तो बहुत सारा आपको ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे देखिए इसका केवाईसी आइडेंटिफाइड है लेकिन इसका जो है कार्ड जनरेट नहीं हुआ है, तो इस तरह से आपको दिखाएगा। इसका देखिए अप्रूव्ड हो चुका है, तो यहाँ देखिए डाउनलोड का ऑप्शन बन गया है, डाउनलोड कार्ड, मतलब ये कैंडिडेट्स अपना डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप देखिए कि आपका जो यहाँ पे अप्रूव्ड है कि नहीं अप्रूव्ड है। अगर आपका अप्रूव्ड हो चुका है, केवाईसी वेरीफाइड है, तो यहाँ पे जो है आपको डाउनलोड करने का सेक्शन बन जाएगा, आप इस पे क्लिक करेंगे तो जो भी आप डाउनलोड करना चाहते हैं अपना, आप इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ देखिए ई केवाईसी करने का ऑप्शन है, ये देख रहे हैं ना, और इन सबका कार्ड बन चुका है। यहाँ पे जो है ये यहाँ पे डाउनलोड करने का सेक्शन बना हुआ है। तो आप क्या करेंगे, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पे बोलेगा कि वेरीफाई करिए, आप वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको डिक्लेयर करना है, यहाँ पे अलाउ करना है। अब यहाँ पे ऑथेंटिकेशन किसके थ्रू करना चाहते हैं, आधार ओटीपी के थ्रू या किसके थ्रू, तो आप चुनाव करेंगे। और उसके बाद से आपके बेनिफिशियरी पे जो है एक ओटीपी चला जाएगा और बेनिफिशियरी मोबाइल नंबर पे आपको जो है एक ओटीपी जाएगा। तो आप यहाँ पे आधार ओटीपी को लिखेंगे और बेनिफिशियरी ओटीपी को लिखेंगे और यहाँ पे ऑथेंटिकेट करेंगे। अगर आप ऑपरेटर से लॉगिन करेंगे तो ऑपरेटर वाला ओटीपी जाएगा, ऑपरेटर ओटीपी यहाँ लिखेंगे। ऑथेंटिकेट करते ही आपका कार्ड यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा, आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स जब आपका कार्ड बन जाएगा तो आप यहाँ पे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो I hope friends आप लोग समझे होंगे कि Ayushman Card के लिए कैसे आपको अप्लाई करते हैं और इसके लिए कैसे आपको फॉर्म को भरना होता है, केवाईसी कैसे करने होते हैं, लिस्ट में नाम कैसे चेक करने होते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं या नहीं एलिजिबल है तो आप एक बार जो है ना इस पोर्टल पे आइए, जिसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, और वहां पे सारी जानकारी को चेक करिए। अगर आप एलिजिबल है तो फॉर्म को अप्लाई करिए, केवाईसी करिए और Ayushman Card को डाउनलोड करिए। जब भी आपको आ, खुदा ना करे कि आप हॉस्पिटल जाएं, आपको कोई बीमारी हो, लेकिन अगर ऐसा होता है तो आपको जो है ना सरकारी हॉस्पिटल में या बहुत सारे ऐसे प्राइवेट हॉस्पिटल है जिनको सरकार ने मान्यता दिया हुआ है कि आप Ayushman Card के थ्रू जो है पांच लाख में मुफ्त इलाज करेंगे। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। इससे जुड़ी और आपके कोई भी टॉपिक्स चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, हम इसके ऊपर जो है सेपरेट सेपरेट वीडियो लाने की कोशिश करेंगे। आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।